जी, तो हमने parliament को बहुत अच्छे से समझने की कोशिश की, ठीक है। parliament में हमने देखा बहुत चीज़ की बजट वगैरह क्या-क्या चीज़ होता है, कुछ-कुछ नया-नया चीज़ें हमने पढ़ने का कोशिश किया। हमने ये भी समझा यार कि बजट का कितना सारा स्टेज है, कितना साल का बिल होता है, लोकसभा राज्यसभा को थोड़ा-थोड़ा समझा, चेयरमैन क्या होता है, प्रिसाइडिंग ऑफिसर क्या होता है, वाइस चेयरमैन क्या होता है, ये सब हर एक चीज़ हमने पढ़ा था, ठीक है। अब हम लोग parliament को खत्म, एंड, parliament के एंड पे आने वाले हैं। अब ऑलमोस्ट दो क्लास में खत्म हो जाएगा, आज क्लास और कल की क्लास में ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहला चीज, सर parliament वर्क कैसा करता है। तो हेडिंग डालिएगा, हेडिंग डालिएगा working of the parliament, working of the parliament, working of the parliament, heading डालिएगा वर्किंग ऑफ द parliament, ठीक है। सुनना ध्यान से सर, जो parliament है ना, जब वो काम करता है, जिस स्टेज में वो काम करता है ना, उस स्टेज को बोलते हैं सेशन या फिर सत्र, हिंदी में सत्र बोलते हैं। मतलब आ, सर अभी parliament काम कर रहा है बैठ के, मतलब वहां पे मीटिंग्स हो रहा है, डिबेट हो रहा है, डिस्कशन हो रहा है, सब कोई अपने में मार वार कर रहा है, बिल पेश हो रहा है, बिल पे बिल के ऊपर चर्चा की जा रही है, बहुत सारा चीज हो रहा है। तो ये ओवरऑल इस पूरे चीज को क्या बोला जाता है, सेशन। कि parliament संसद जो है वो भी सत्र में है, ठीक है। सेशन का मतलब समझ में आया। Session means nothing sir, session का मतलब होता है कि parliament is working, parliament is currently working, ठीक है। parliament जो है वो करंटली वर्क कर रही है, काम कर रही है। Is it clear? Session का मतलब समझ में आया। नेक्स्ट एक वर्ड होता है रिसेस। रिसेस एक टेक्निकल वर्ड नहीं है parliament से रिलेटेड, इसका एक टेक्निकल वर्ड है, हम थोड़ी देर बाद पढ़ेंगे उसको। रिसेस का मतलब क्या होता है? कभी आपने सुना था स्कूल में आपको रिसेस मिला जाता था, recess break, lunch break, recess छुट्टी। रिसेस का मतलब होता है छुट्टी, ठीक है, छुट्टी या फिर ब्रेक, ब्रेक जो भी करिए, छुट्टी या फिर ब्रेक। तो parliament में जब छुट्टी होता है सर, उस चीज को लेमन भाषा में बताने के लिए क्या वर्ड यूज किया जाता है? लेमन भाषा में बोलो, टेक्निकल वर्ड्स नहीं, polity के वर्ड में ये वर्ड नहीं यूज होता है। polity के वर्ड में एक वर्ड यूज होता है जिसको मैं लिख देता हूं, पर अभी आप लोग याद मत रखिए, प्रोरो प्रोरोगेशन, ठीक है, प्रोरोगेशन, समझ में आपको, प्रोरोगेशन, ठीक है। अब इसका मतलब क्या होता है सर? रिसेशन या रिसेस या फिर प्रोगेशन, प्रोरोगेशन का मतलब होता है कि parliament जो है ये अभी करंटली वर्किंग में नहीं है, करंटली parliament में अभी ब्रेक चल रहा है, करंटली parliament जो है उसमें ब्रेक चल रहा है। Is it clear? Parliament अभी छुट्टी में है। अब अब देखो बारह महीने है सर, क्या बारह महीने parliament काम ही करते रहेगी? क्या बारह महीने parliament काम ही करते रहेगी? parliament के पास तो और भी, जो parliament में जो एमपी बैठे हुए हैं, क्या एमपी लोग के पास और कोई काम नहीं है सर? एमपी लोग बना एमपी क्यों? क्योंकि उनके राज्य के लोग, उनके क्षेत्र के लोग उनको वोट करते हैं। अब उनके क्षेत्र के लोग उनको साल भर देख ही नहीं रहे हैं कि मेरा मेरा तो एमपी <coughs> मेरा तो एमपी बारह महीना <clears throat> दिल्ली में ही बैठा हुआ है, हम तो उसको साल भर से मिले ही नहीं है। अब बताओ अगर वो साल भर parliament में बैठा रहेगा तो उसके जो लोग हैं क्या उसका उन लोगों का वो इशू सुन पाएगा, क्या उनके इश्यूज को सॉल्व कर पाएगा? नहीं कर पाएगा सर। इसीलिए parliament में सर रिसेस का टाइम भी आता है, प्रोरोगेशन का भी टाइम आता है, जब parliament को रोक दिया जाता है, parliament को ब्रेक दे दिया जाता है। ठीक है, दो वर्ड्स मैंने आपको समझाया, सेशन और रिसेस या फिर प्रोरोगेशन। जो रिसेस है ये लेमन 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 भाषा में आप बोल सकते हैं, मतलब समझने के लिए आप याद रख सकते हैं कि रिसेस चल रहा है। प्रोरोगेशन जो है वो टेक्निकल वर्ड है, parliament में प्रोरोगेशन वर्ड यूज कर किया जाता है, लेकिन याद रखने के लिए आप रिसेस वर्ड याद रख सकते हैं ताकि आपको चीज कनेक्ट हो पाए कि प्रोरोगेशन आप मतलब प्रोरोगेशन आई होप पहली बार सुना होगा आपने या फिर polity पढ़ते हुए सुना होगा कभी ना कभी, तो वो वर्ड याद नहीं रहता है सर, इसीलिए उसको याद रखने के लिए रिसेस वर्ड मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया। क्या आपको सेशन और प्रोरोगेशन वर्ड में वर्ड समझ में आया? ये दोनों वर्ड क्या है? ये दो वर्ड क्लियर है? ठीक है, सुनना ध्यान से। सर हमारे संविधान में लिखा गया है, हमारे संविधान में लिखा गया है कि मैक्सिमम जो छुट्टी होगा parliament का, मैक्सिमम जो parliament ब्रेक पे जाएगी वो छह महीने के लिए जाएगी, इससे ज्यादा के लिए नहीं जाएगी। Is it clear? हमारे संविधान में ऐसा लिखा गया है कि मैक्सिमम जो प्रोरोगेशन होगा या फिर रिसेस होगा, it will be only for six month and not more than that. मतलब सर इनडायरेक्टली संविधान में ये लिखा गया है, ये कहना चाह रहा है हमारा संविधान कि एक साल में, एक साल में एटलीस्ट दो सेशन होना अनिवार्य है। एक साल में एटलीस्ट दो सेशन होना अनिवार्य है। ठीक है, समझ में आया? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। सर जो मैक्सिमम ब्रेक हो सकता है parliament का वो छह महीने तक हो सकता है, छह महीने से ज्यादा नहीं हो सकता है। और इसी को अगर मैं दूसरा भाषा में बोलूं, दूस-, दूसरा सेंटेंस में अगर मैं इसको फ्रेम करने का कोशिश करूं तो ये कहा जा सकता है कि then that the parliament should have at least two session in a year, in an year. एक साल में एटलीस्ट दो सेशन अनिवार्य रूप से होना चाहिए। ठीक है, समझ में आया यहां तक आप सभी को? कंफर्म करना, सुनना ध्यान से। ठीक है, अब सुनना ध्यान से। सर मैंने आपको बोला था कि parliament का दोनों हाउसेस चलाने के लिए ना उनका अपना अपना रूल बुक्स होता है, वो लोग अपना अपना रूल बुक्स को फॉलो करते हैं। तो यूजुअली हमें क्या देखने को मिलता है, the keyword here is usually. Usually मतलब parliament मतलब अपने हिसाब से, ये संविधान में नहीं लिखा गया है, parliament अपने हिसाब से तीन सत्र करती है।
क्या ये सत्र फ्यूचर में चेंज हो सकता है सर? हाँ सर, चेंज हो सकता है, because it depend upon the parliament. हमारे संविधान में सिर्फ इतना लिखा गया है कि एटलीस्ट दो सेशन साल भर में होना अनिवार्य है, एटलीस्ट दो सेशन। हमारे संविधान में ये सब चीज नहीं लिखा गया है। ये सब चीज parliament अपने रूप को, अपने वर्क को सुचारू रूप से चलाए रखने के लिए खुद से डिसाइड की है, ठीक है। तो यूजुअली हमारे parliament में तीन सेशन होता है। एक है सबसे पहला जो सेशन है, उस सेशन का नाम है बजट सेशन, बजट सेशन, ठीक है। दूसरा जो सेशन है उसका नाम है monsoon session, monsoon session. और तीसरा जो सेशन होता है हमारे parliament का वो है winter season session, winter session, ठीक है। तीन सेशन होता है सर साल भर में हमारे parliament में। और ये यूजुअली है, मतलब मे बी parliament अगर चेंज करना चाहिए इस सिस्टम को तो चेंज कर सकती है, इट डिपेंड्स ऑन देम, उनको काम करना है वो अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। पर हमारे संविधान में लिखा हुआ है कि एटलीस्ट साल में दो सेशन होना ही चाहिए। ये चीज आप अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा, सुनना ध्यान से। सर ये बजट सेशन कब होता है? फरवरी में स्टार्ट होता है और मई तक चलता है, ठीक है। monsoon session कब होता है सर? जुलाई में स्टार्ट होता है और सितंबर तक चलता है। और ज्यादा रटने वाली चीज नहीं है, मैं भी अभी याद करवा दूंगा, ठीक है। रटने वाली चीज नहीं, बैठ के रट रहे हैं कि अरे हाँ फरवरी टू मई, फरवरी टू मई, जुलाई टू सितंबर, कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है। और सर विंटर, winter session कब होता है? नवंबर दिसंबर। Is it clear? Usually हमारे parliament में ये प्रोसेस देखा जाता है कि तीन सेशन होते हैं, budget session, monsoon session, winter session. Is it clear to everyone? ठीक है। नाउ सर कैसे याद रखें, कैसे याद रखें कि तीन सेशन है? तो सबका पहले वाला वर्ड यूज करो, बी एम डब्ल्यू। कोई गाड़ी होता है क्या B M W? B M W, B for budget session, M for monsoon session, W for winter session, ठीक है। नेक्स्ट सर बीएमडब्ल्यू जो गाड़ी है ना, वो बीएमडब्ल्यू जो गाड़ी है ना वो फास्ट नहीं, फास्ट जाती नहीं, फास्ट जाती नहीं। बीएमडब्ल्यू जो गाड़ी है ना वो फास्ट जाती नहीं है। सर ये क्या बोल रहे हैं आप, बीएमडब्ल्यू वाला लोग गुस्सा हो जाएगा, होने दो गुस्सा, पर हम हम लोग कैसे याद रखेंगे? बीएमडब्ल्यू जो गाड़ी है वो फास्ट जाती नहीं, बीएमडब्ल्यू गाड़ी फास्ट जाती नहीं। सर बीएमडब्ल्यू से क्या याद रहना चाहिए? बी से बजट सेशन, एम से monsoon session, डब्ल्यू से winter session. नाउ फास्ट जाती नहीं, फास्ट का एफ, एफ से फरवरी, जे से जुलाई, और एन से नवंबर। Is it clear everyone? BMW fast जाती नहीं, बीएमडब्ल्यू फास्ट जाती नहीं। क्या याद करने की जरूरत, मतलब एकदम बैठ के रटने का जरूरत पड़ेगा कि नहीं मैं रटे जा रहा हूँ। बीएमडब्ल्यू फास्ट जाती नहीं। बी से बजट सेशन, एफ से सर कब स्टार्ट हो रहा है? फरवरी में। monsoon session कब स्टार्ट हो रहा है? जुलाई में। winter session कब स्टार्ट हो रहा है? नवंबर में। ठीक है, सबको क्लियर है? नेक्स्ट, सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से, किसी को नहीं क्लियर हो तो बीच में क्वेश्चन पूछ लेना, ठीक है। चलो नेक्स्ट सर, सबसे बड़ा सत्र कौन सा होता है? सबसे बड़ा सत्र कौन सा होता है, सबसे छोटा सत्र कौन सा होता है और मीडियम वाला सत्र, मतलब कौन सा सत्र कितना ड्यूरेशन का होता है, कितने महीने का होता है। तो याद रखिएगा सबसे बड़ा सत्र होता है बजट सत्र, कितने, कितने दिनों का, कितने महीनों का? चार महीनों का। मानसून सत्र कितने महीनों का होता है? तीन महीनों का। और विंटर सत्र कितने महीनों का होता है? दो महीनों का। तो याद क्या ये भी रटना पड़ेगा आपको, B M W four three two, B M W four three two याद रखना पड़ेगा क्या? B M W four three two, मतलब बी एम डब्ल्यू गाड़ी है जिसका मॉडल है four three two, let it be. B M W गाड़ी है जिसका मॉडल है four three two, four three two. तो सर सबसे बड़ा सत्र कौन सा है? एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा which session is the longest as per the usual procedure of the parliament. ठीक है, कौन सा सत्र है सर? बजट सत्र। ठीक है, बजट फोर थ्री टू, मतलब बजट सेशन जो है वो कितने महीनों के लिए होता है सर? चार महीनों के लिए। और monsoon session कितने महीनों के लिए होता है? तीन महीनों के लिए। और winter session कितने महीनों के लिए होता है? दो महीनों के लिए। Is it clear? चार तीन दो, चार तीन दो, ठीक है, चार तीन दो, गॉट इट। नेक्स्ट सर, आपने अभी बताया कि फरवरी में स्टार्ट होता है बजट सेशन, मानसून सेशन जो है वो जुलाई में स्टार्ट होता है, winter session जो है वो नवंबर में स्टार्ट होता है, लेकिन आपने एंड एंड मंथ तो याद ही नहीं करवाया कि कब खत्म होगा। तो सर देखो, अगर आपको कॉमन सेंस है, फरवरी में स्टार्ट हो रहा है और चार महीने के लिए चलता है, तो कितने महीने में खत्म होना चाहिए? फरवरी, अप्रैल, मार्च, फरवरी, सॉरी फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई। कब होगा? मई में। चार महीना खोजो, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, चार महीना। नेक्स्ट सर कब से स्टार्ट हो रहा है? जुलाई से। जुलाई से तीन महीना जोड़ो, जुलाई, अगस्त, सितंबर, सितंबर। सर नवंबर से दो महीना जोड़ो, नवंबर, दिसंबर। तो क्या आपको हर एक चीज याद हो गया सेशन के बारे में? जितने भी सत्र हैं सभी सत्र के बारे में हर एक चीज याद हो गया क्या आपको? Is it clear to everyone?
ठीक है, पूछ लूं मैं, चलो सुनना ध्यान से। You guys will tell me, monsoon सत्र खत्म कब होता है? रटना नहीं है, बिल्कुल रटना नहीं है, एकदम सोचो। मानसून सत्र खत्म कब होता है? मानसून सत्र खत्म कब होता है? तो सर मानसून सत्र खत्म कब होता है, इससे पहले हमें याद, याद होना चाहिए कि मानसून सत्र स्टार्ट कब होता है। तो जुलाई में स्टार्ट होता है। और M three, M three model, B M W four three two, M के साथ क्या आ रहा है? थ्री आ रहा है, मतलब जुलाई, अगस्त, सितंबर। बहुत ईजी है, ठीक है। So this is the key, you can remember, remember the things from this thing. Okay, next, ये पूरा चीज आपको समझ में आ गया। अब आप चलो मैं आपको दिखाता हूं कि पूरा सत्र होता कैसे, ठीक है, कैसे पूरा सेशन चलता है, प-, कैसे पूरा सेशन, मतलब हम लोग पहले चल, चलाएंगे, सेशन को स्टार्ट कर रहे हैं। For example budget session start हो रहा है, लेट इट बी कि बजट सेशन स्टार्ट हो रहा है, कोई भी सेशन आप स्टार्ट कर लो। चलो बजट ही हम लोग पढ़ रहे थे, हम लोग बजट सेशन स्टार्ट करेंगे। कब स्टार्ट होगा बजट सेशन, किस मंथ में? सर मार्च में होगा। किस मंथ में होगा? फरवरी में। गुड, फरवरी मंथ में स्टार्ट होगा। अब देखो सर, कोई भी सेशन, फॉर एग्जांपल कोई भी सेशन, मैं सिर्फ बजट सेशन एग्जांपल के तौर पे ले रहा हूं, कोई भी सेशन स्टार्ट होने से पहले ना एक कमेटी बनाई जाती है। कोई भी सेशन स्टार्ट होने से पहले एक कमेटी बनाई जाती है, उस कमेटी का नाम है बिजनेस एडवाइजरी कमेटी। और मैं राज्यसभा लोकसभा अलग-अलग नहीं बता रहा हूं, पूरा parliament के बारे में बता रहा हूं, मतलब लास्ट राज्यसभा लोकसभा दोनों इसमें आ जा रहे हैं सर। ये नहीं कि फैसिनेटिंग मूड में चल रहा है कि हाँ राज्यसभा में अलग हो रहा है लोकसभा में अलग हो रहा है। मैं जब वर्ड्स वैसा यूज करूंगा तब आप समझना, मैं पूरे parliament को ओवरऑल लेके चल रहा हूँ। बिजनेस एडवाइजरी कमेटी, ठीक है, बिजनेस, बिजनेस एडवाइजरी कमेटी मतलब सर सत्र स्टार्ट होने से पहले, मतलब सेशन स्टार्ट होने से पहले एक कमेटी बनाई जाती है। उस कमेटी का नाम क्या है? Business advisory committee. Business, business advisory committee. ये बिजनेस एडवाइजरी कमेटी करती क्या है सर, सुनना ध्यान से। सर बेसिकली कि पूरा सत्र में, पूरा सत्र का टाइम टेबल क्या होने वाला है, मतलब चार महीना, चार महीना जो पूरा सत्र चलेगा, सेशन चलेगा, उस पूरे सेशन का टाइम टेबल क्या होगा, टाइम टेबल क्या होगा, होगा क्या टाइम टेबल, या फिर पूरे सेशन का एजेंडा क्या होगा। एजेंडा का मतलब समझते हैं आप लोग, कभी कॉलेज में या फिर कभी, अ, <clears throat> स्कूल में कभी कोई प्रोजेक्ट बनाए होंगे तो एजेंडा वगैरह आप लोग, अ, लिखते हैं कि आज का एजेंडा क्या है, ठीक है। तो एजेंडा का मतलब क्या होता है कि ओवरऑल क्या फंक्शनिंग होने वाला है उस टाइम में, ठीक है, ओवरऑल क्या-क्या काम करेंगे हम लोग, ठीक है, क्या-क्या काम करेंगे हम लोग उस पीरियड में, उसको बोलते हैं एजेंडा, ठीक है।
चलो एजेंडा नहीं समझ में आता, टाइम टेबल तो समझ में आता है ना कि इस पूरे सत्र में, इस पूरे सत्र में क्या-क्या काम करना है, क्या-क्या काम किस-किस वक्त होगा, वो डिसाइड किया जाता है, वो डिस्कस किया जाता है बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में, ठीक है। नाउ सर इसको बिजनेस एडवाइजरी कमेटी क्यों नाम दिया गया? ऑब्वियस सी बात है, देखो ये बिजनेस के बारे में बात करता है, दिस इज बिजनेस, वो जो मीम नहीं था दिस इज बिजनेस, तो ये बिजनेस के बारे में डिस्कस करता है। बिजनेस का मतलब यहाँ पे पैसा वैसा नहीं, बिजनेस का मतलब है कि सर कैसे हमारा देश चलेगा, कैसे हमारा सत्र चलेगा, ठीक है, इसीलिए इसको बिजनेस एडवाइजरी कमेटी नाम रखा गया है। इसके मेंबर कौन-कौन होंगे? तो इसमें ना जो पॉपुलर ऑपोजिशन के पार्टी के मेंबर होते हैं वो रहते हैं, ठीक है। उसके बाद जो रूलिंग पार्टी के पॉपुलर मेंबर होते हैं, लीडर्स होते हैं, आई मीन जो लीडर होते हैं वो लोग रहते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है ना, वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है, दिस चेयरपर्सन होता है दिस कमेटी का, इस कमेटी का। अब आपको याद होना चाहिए कि लोकसभा का प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होता है, लोकसभा का प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होता है? स्पीकर, हाँ स्पीकर, ठीक है। राज्यसभा का कौन होता है sir? Chairperson, chairman, vice president, ठीक है, चेयरमैन, ठीक है, चेयरमैन। सुनिएगा ध्यान से। तो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी का चेयरपर्सन कौन होगा, मतलब उसका हेड कौन होगा? दोनों अलग-अलग हाउसेस में ये अलग-अलग बिजनेस एडवाइजरी कमेटी बनाया जाता है सर। अब ये नहीं समझना कि एक ही साथ चल रहा है, नहीं, दोनों हाउस में अलग-अलग बनाया जाएगा अपने-अपने हिसाब से, और अपने-अपने हिसाब से जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा दोनों हाउस का, वो लोग दोनों अपने अपने हाउस के बिजनेस एडवाइजरी कमेटी का हेड होगा या फिर चेयरपर्सन होगा, ठीक है। आपको समझ में आ गया बिजनेस एडवाइजरी कमेटी क्या होता है। मतलब सर कोई भी सेशन स्टार्ट होने से पहले, कोई भी सत्र स्टार्ट होने से पहले सबसे पहले एक कमेटी बनाया जाता है, जिस कमेटी का नाम है business advisory committee. Is it clear? इसका काम क्या होता है? ये बस टाइम टेबल और एजेंडा डिसाइड करता है पूरे सेशन में, सेशन का, ठीक है। नाउ सर सेशन स्टार्ट हो गया, <clears throat> सेशन स्टार्ट हो गया, लेट इट बी की बजट सेशन था, सब बजट सेशन था, कितने महीनों के लिए चलेगा सर? बजट सेशन था, कितने महीनों के लिए चलेगा? For how many month it will? चार महीनों के लिए। सर बजट सेशन था, that's why it will go on for four months, it will go on for four months, ठीक है। अब सर चार मंथ होने को आए, चार मंथ होने को आए, चार मंथ हो गया, चार महीना खत्म हो रहा है। अब अब क्या होता है, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है ना, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है वो एक बिल पास करता है, एक, एक, एक जजमेंट, एक बिल पेश करता है सबके सामने और बोलता है सर जो हाउस है वो एडजॉर्नमेंट हो गया हाउस का। और एडजॉर्नमेंट भी कैसा वाला, एडजॉर्नमेंट सिन डाई, एडजॉर्नमेंट सिन डाई। क्या बोला मैंने सर? सेशन अपना चार, चार महीने तक चला, सेशन में जो भी काम होना था वो काम हो गया। उसके बाद चार महीने के बाद जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वो एक बिल पास करता है, ये एक, एक चीज निकालता है, नोटिस निकालता है, और उस नोटिस का क्या नाम है, उस नोटिस का नाम है एडजॉर्नमेंट सिन डाई। अब सर हमको पता ही नहीं है कि एडजॉर्नमेंट सिन डाई का मतलब क्या होता है, मैं बताऊंगा। या क्या आपको ये चीज समझना है कि कौन निकालता है ये नोटिस, ये नोटिस निकाल कौन रहा है? ये नोटिस निकाल रहा है sir presiding officer, presiding officer, ठीक है ना। What is adjournment sine die? तो सबसे पहले, इससे पहले तो हमें समझना पड़ेगा एडजॉर्नमेंट का मतलब क्या होता है। एडजॉर्नमेंट, एडजॉर्नमेंट का मतलब क्या होता है समझते हैं आप लोग कि सर काम हो गया है, काम हो गया है, अब जाओ आप लोग छुट्टी कर सकते हो, अब आप लोग पार्टी करो। जब प्रिसाइडिंग ऑफिसर को ये फील होता है कि जो बिजनेस आइडिया था, जो बिजनेस रिक्वायरमेंट था इस सेशन का, वो बिजनेस रिक्वायरमेंट अचीव हो कर लिया है हमने इस सेशन में, उस वक्त, अ, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है वो अपने हिसाब से कॉल करता है sir for adjournment sine die, sine die. Now what is adjournment? Adjournment का मतलब होता है स्थगित कर देना, स्थगित आई थिंक या स्थगित कर देना, जो राइट वर्ड, स्थगित कर देना, उसको रोक देना, ब्रेक दे देना, पूरे parliament को ब्रेक दे देना, हाँ कि हाँ ये वाले सेशन में जो जो चीज हमने डिसाइड किया था उसके बारे में अब चर्चा हो गया है, अब आप लोग को ब्रेक है। मतलब क्या स्टार्ट होने वाला है सर? रिसेस स्टार्ट होने वाला है। समझ में आया एडजॉर्नमेंट का मतलब? समझ में आया क्या एडजॉर्नमेंट का मतलब समझ में आया आप लोग को? जैसे आप लोगों ने सुना होगा, जैसे आप लोगों ने सुना होगा वो the, the case is adjourned for the day, आप लोग मूवी में सुना होगा कि द केस इज एडजॉर्न्ड। तो जो जज साहब है वो एडजॉर्न कर देते केस को उस दिन के लिए, मतलब उस दिन के बाद, मतलब अब नेक्स्ट डेट तक, नेक्स्ट डेट तक वो वाला जो केस है ना उस पर कोई भी चर्चा नहीं होगा, अब ब्रेक दे दिया गया है कुछ दिन के लिए, ठीक है। तो सिमिलर चीज एडजॉर्नमेंट किया जाता है सर हमारे parliament में भी। अब एडजॉर्नमेंट जो होता है ना वो दो टाइप का होता है, एक होता है सिंपल एडजॉर्नमेंट, एक होता है सिंपल एडजॉर्नमेंट और एक होता है एडजॉर्नमेंट साइन डाई, ठीक है। तो एडजॉर्नमेंट साइन डाई मैं बाद में बताऊंगा, सबसे पहले मैं बता रहा हूं सिंपल एडजॉर्नमेंट, ठीक है। व्हाट इज सिंपल एडजॉर्नमेंट, सुनना ध्यान से। सर प्रिसाइडिंग ऑफिसर सबके सामने खड़ा होकर बोलते हैं कि देखो हम लोग का बिजनेस जो रिक्वायरमेंट था वो कंप्लीट हो गया, ठीक है, इसीलिए अब मैं हाउस को, आज कितना तारीख है, तेरह जनवरी से, लेट इट बी कि आज का डेट, अब मैं हाउस को तेरह जनवरी से एडजॉर्न कर दे रहा हूं, और अब हाउस कब खुलेगा, अब हम लोग नेक्स्ट मीटिंग कब करेंगे, लेट इट बी पंद्रह फरवरी को करेंगे।
लेट इट बी 15 फरवरी का करेंगे। तो इस टाइप के एडजॉर्नमेंट को बोलते हैं सिंपल एडजॉर्नमेंट। मतलब वैसा एडजॉर्नमेंट जिसमें दोनों डेट लिखा हुआ है, जिस डेट को हाउस एडजॉर्न हुआ वो भी डेट, और जिस डेट को हाउस रीओपन होगा, रीअसेंबली होगा, वो डेट भी लिखा हुआ है। ऐसे एडजॉर्नमेंट को क्या बोलते हैं? सिंपल एडजॉर्नमेंट। लेकिन एडजॉर्नमेंट साइन डाई में क्या लिखा जाता है सर? जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है वो सिर्फ और सिर्फ उसी डेट को लिखता है जिस डेट में एडजॉर्नमेंट किया जा रहा है, जो रीओपन का डेट है ना उसको नहीं लिखता है। फॉर एग्जाम्पल प्रिसाइडिंग ऑफिसर ने यह बोला कि हाउस जो है वो एडजॉर्न हो जाएगा आज के दिन 13 जनवरी को, लेकिन हाउस जो है वो रीओपन करेगा, वो रीओपन करेगा सर उसका डेट दिया ही नहीं, उसका डेट दिया ही नहीं। मतलब ऐसा एडजॉर्नमेंट जिसमें रीओपनिंग ऑफ द हाउस या फिर रीअसेंबली ऑफ द हाउस डिसाइडेड नहीं है, वैसे एडजॉर्नमेंट को क्या बोलते हैं? एडजॉर्नमेंट साइन डाई। मतलब सर एक सत्र के बाद, एक कंप्लीट सत्र के बाद प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो है वो कॉल अप, कॉल करता है, वो कॉल करता है किस चीज के लिए? एडजॉर्नमेंट साइन डाई के लिए। मतलब आप ही बताओ, एडजॉर्नमेंट साइन डाई के लिए प्रिसाइडिंग ऑफिसर कॉल अप करता है, तो क्या एडजॉर्नमेंट के ये जो एडजॉर्नमेंट हुआ, क्या रीअसेंबली ऑफ हाउस क्या डिसाइडेड है, क्या निर्धारित है कि फिर से, फिर से कब वो ज्वाइन करेगा, फिर से कब वो हाउस जो है फिर से कब रीओपन होगा, क्या वो डिसाइडेड है? सर नहीं डिसाइडेड है। अगर डिसाइडेड होता ना तो हम लोग सिंपल एडजॉर्नमेंट का यूज करते हैं, एडजॉर्नमेंट साइन डाई का यूज नहीं करते। समझ में आया what is the difference between simple adjournment and adjournment sine die? Is it clear? Hello hello, सबको क्लियर है? Simple adjournment and adjournment sine die. सुनना ध्यान से, डी आई ई है। स्टोरी क्या था आप लोग हेल्प करना मुझे बताना, ठीक है। सर सेशन स्टार्ट होने वाला है, सेशन जो है वो स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। इससे पहले एक कमेटी बनाया जाएगा, क्या नाम है उस कमेटी का, कौन सा कमेटी बनाया जाएगा? अरे भाई बोलो कौन सा कमेटी बनाया जाएगा? Business advisory committee. Next sir session चलेगा, जो भी उसका स्पेसिफाइड टाइम है, 4 महीना, 3 महीना, 2 महीना, जो भी उसका स्पेसिफाइड टाइम है उतना दिन तक वो चलेगा। जब प्रिसाइडिंग ऑफिसर को लगे कि उस सेशन का काम खत्म हो गया है, उस सेशन का काम खत्म हो गया है, तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर एक एडजॉर्नमेंट के लिए कॉल करता है। क्या नाम है उस एडजॉर्नमेंट का?
Adjournment sine die. Sir adjournment sine die का मतलब क्या होता है? वैसा एडजॉर्नमेंट जिसमें जो हाउस है वो किस दिन एडजॉर्न हो रहा है वो तो लिखा हुआ है, लेकिन हाउस फिर से रीओपन कब होगा ये नहीं लिखा हुआ है। समझ में आया? हाउस फिर से रीओपन कब होगा ये नहीं लिखा हुआ है। और हमने पढ़ा कि एक टाइप का और एडजॉर्नमेंट होता है जिसका नाम है सिंपल एडजॉर्नमेंट, उसमें ये लिखा रहता है, ठीक है, कि रीअसेंबल कब होगा उसका डेट उसमें लिखा रहता है, ठीक है। इसीलिए सर अब आप मुझसे पूछोगे कि सर क्यों एडजॉर्नमेंट साइन डाई के लिए एडजॉर्नमेंट साइन डाई किया जाता है प्रिसाइडिंग ऑफिसर के द्वारा, सिंपल एडजॉर्नमेंट क्यों नहीं किया जाता? मैं उसका आंसर दूँगा अभी थोड़ी देर बाद, ठीक है। अच्छा, आपको क्या लगता है presiding officer adjournment sine die बुला लिया तो क्या हाउस एडजॉर्न हो गया? नो सर। क्या हाउस में छुट्टी हो गया? नो सर। सर ये जो एडजॉर्नमेंट साइन डाई है ना, ये वाला, ये जो रिक्वेस्ट है ये भेजा जाता है प्रेसिडेंट के साथ पास, प्रेसिडेंट साहब के पास भेजा जाता है। और प्रेसिडेंट साहब जब अपने ऑफिस से एक नोटिस निकालते हैं, जिस नोटिस का नाम है notice of prorogation, prorogation, notice of prorogation, उस नोटिस का नाम होता है सर नोटिस ऑफ प्रोरोगेशन। जब अपने वो ऑफिस से नोटिस ऑफ प्रोरोगेशन बाहर निकालते हैं ना, जब आ, निकालते हैं उस वक्त छुट्टी हो जाता है सर। किसका? हाउस का। उस वक्त छुट्टी होता है हाउस का। क्या आपको समझ में आया? क्या रिसेस तुरंत मिल जाता है एडजॉर्नमेंट के बाद? नो सर। वो एडजॉर्नमेंट साइन डाई का जो रिक्वेस्ट है वो प्रेसिडेंट साहब के पास जाता है और प्रेसिडेंट साहब अपने ऑफिस से, अपने ऑफिस से एक रिप्लाई देते हैं, एक नोटिस निकालते हैं, नोटिस ऑफ प्रोरोगेशन। और नोटिस ऑफ प्रोरोगेशन जब रिलीज होता है ना, तब से स्टार्ट होता है हाउस का रिसेस या फिर हाउस का प्रोरोगेशन। समझ में आया? हाउस का प्रोरोगेशन, ठीक है, ठीक है, समझ में आया आपको हाउस का प्रोरोगेशन। और हिंदी में सर इसी को बोलते हैं अनिश्चित काल तक सत्र को रोक दिया गया है। एडजॉर्नमेंट साइन साइन डाई जो है ना, इसी को बोलते हैं अनिश्चित काल तक रोक दिया गया है, ठीक है, क्योंकि इसमें निश्चित नहीं है। Is it clear? Is it clear? Prorogation समझ में आया सभी को? नाउ अब देखा जाता है सर प्रोरोगेशन मतलब अभी छुट्टी पे है, अब छुट्टी पे है, प्रोरोगेशन हो गया, प्रोरोगेशन दे दिया गया parliament को, मतलब parliament अभी छुट्टी पे है, काम वाम नहीं कर रही है। सर मैक्सिमम कितना महीना तक छुट्टी पे रह सकती है? छह महीना तक, मैक्सिमम छह महीने तक रख सकती है। तो छह महीने के पहले, छह महीने के पहले पहले पीएम साहब जो है ना वो नींद से उठेंगे, छह महीने मतलब एटलीस्ट छह महीने के पहले, छह महीने के पहले पहले पीएम साहब नींद से उठेंगे, अरे बाप रे बाप छह महीना होने वाला है, छह महीना के छह महीने से ज्यादा कभी भी छुट्टी नहीं हो सकता है। इसीलिए पीएम साहब नींद से उठेंगे और जाएंगे प्रेसिडेंट साहब के पास और प्रेसिडेंट साहब को बोलेंगे कि साहब साहब सर सर बहुत दिन छुट्टी हो गया, बहुत दिन वो लोग रिसेस में रह गया, बहुत दिन वो लोग प्रोरोगेशन में रह गया, अब क्या? प्रेसिडेंट साहब को बुला बोलेंगे कि प्रेसिडेंट साहब आप प्लीज सबको बुलाइए ना, फिर फिर से सबको बुलाइए ना सत्र में, प्लीज आप फिर से सबको सत्र में बुलाइए ना। तो sir what is the technical word फिर से इनवाइट करने का? वो टेक्निकल वर्ड है समन। समन का मतलब क्या होता है कि बुलाना, कि आइए आइए बुला रहे हैं हम आपको, क्यों? क्योंकि सेशन स्टार्ट होने वाला है, आइए। मतलब सर प्रेसिडेंट साहब समन भी करते हैं, प्रेसिडेंट साहब प्रोरोगेशन भी करते हैं और प्रेसिडेंट साहब समन भी करते हैं। क्या आपको समझ आया what is the meaning of summon? Summon का मतलब फिर से बुलाया जाता है कि आओ अब अब फिर से सेशन स्टार्ट करना है, अब सेशन स्टार्ट करना है। फिर से एक नया सेशन स्टार्ट होता है सर, और उस नया सेशन में फिर से वही सारा स्टेप किया जाता है कि इस सेशन का स्टार्ट होने से पहले एक बिजनेस एडवाइजरी कमेटी बनेगा और ये बिजनेस एडवाइजरी एडवाइजरी कमेटी अपना अपना काम करेगा। फिर से वो सेशन उतने महीनों के लिए चलेगा जितने महीनों के लिए वो डिसाइडेड है। उसके बाद फिर से एडजॉर्नमेंट साइन डाई बुलाया जाएगा, कॉल अपॉन किया जाएगा प्रिसाइडिंग ऑफिसर के द्वारा, और फिर वो प्रेसिडेंट साहब के पास जाएगा। प्रेसिडेंट साहब फिर से अपने ऑफिस से निकालेंगे नोटिस ऑफ प्रोरोगेशन और फिर से सब कोई छुट्टी में जाएगा। क्या आपको समझ में आया कि कैसे करके प्रोरोगेशन किया जा रहा है और कैसे करके समन किया जा रहा है? समन का मतलब समझ में आया कि भैया अब फिर से वर्किंग स्टार्ट करना है, फिर से री स्टार्ट करना है, फिर से चीज को री स्टार्ट करना है, फिर से सत्र में बुलाना है, ठीक है, फिर से आइए आप लोग सत्र में, री असेंबली, फिर से री असेंबली करना है, ठीक है। और री असेंबली कौन करवाता है, वो डेट कौन फिक्स करता है सर, बुलाता कौन है कि आओ आओ आओ, बुलाता कौन है? प्रेसिडेंट साहब, ठीक है। क्या आपको समझ में आया प्रेसिडेंट साहब? ना एक बात बताओ, एक बात बताना, एडजॉर्नमेंट साइन डाई कॉल कौन किया था? क्या आप लोग बता सकते हैं एडजॉर्नमेंट साइन डाई को कॉल अपॉन कौन किया था? कौन बोला था adjournment sine die? Who had said? Sir presiding officer बोला था, ठीक है, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है ना उन्होंने बोला था एडजॉर्नमेंट साइन डाई, ठीक है। और यहाँ पे समन कौन कर रहा है? यहाँ पे समन कौन कर रहा है? प्रेसिडेंट साहब। समन कौन कर रहा है? प्रेसिडेंट साहब। अब एक बात बताओ, क्या प्रिसाइडिंग ऑफिसर को पता होगा कि भविष्य में प्रेसिडेंट साहब किस डेट में समन करेंगे?
नहीं पता होगा। भविष्य के बारे में कैसे पता होगा प्रिसाइडिंग ऑफिसर को? इसीलिए सर प्रिसाइडिंग ऑफिसर किस टाइप का एडजॉर्नमेंट करता है यहाँ पे, सिंपल एडजॉर्नमेंट या फिर adjournment sine die? Sir adjournment sine die किया जाता है प्रिसाइडिंग ऑफिसर के द्वारा, क्योंकि फिक्स डे पता ही नहीं है कि फिर से रीस्टार्ट कब होगा, फिर से रीअसेंबली कब होगा, क्योंकि रीअसेंबली जो है सर वो डिपेंड करता है प्रेसिडेंट साहब का के ऊपर कि वो कब समन कर रहे हैं। समझ में आया? तो सर फ्यूचर के बारे में ये बेचारा प्रिसाइडिंग ऑफिसर कैसे बोल दे, इसीलिए सर यहाँ पे किस टाइप का एडजॉर्नमेंट किया जाता है, adjournment sine die and not simple adjournment. समझ में आया आप लोगों को कि एडजॉर्नमेंट साइन डाई का इस्तेमाल क्यों किया जा रहा है, सिंपल एडजॉर्नमेंट का इस्तेमाल क्यों नहीं किया जा रहा है? Is it clear? ठीक है, चलो आई होप आपको समझ में आया कि सेशन स्टार्ट कैसे हो रहा है, सेशन को समन कैसे किया जा रहा है। नाउ समरी लिखिएगा इस पूरे चीज का समरी। सर प्रेसिडेंट साहब क्या करते हैं? दो चीज करते हैं, वो प्रोरोगेशन करते हैं, प्रोरोगेशन करते हैं और, और समन करते हैं। प्रेसिडेंट साहब प्रोरोगेशन करते हैं, समन भी करते हैं। ठीक है, next sir power of adjournment किसके पास है? पावर ऑफ एडजॉर्नमेंट किसके पास है? प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब कंफ्यूज हो जाने वाला क्वेश्चन है कि एडजॉर्नमेंट का पावर किसके पास है? तो एडजॉर्नमेंट का पावर है प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास, और सही में प्रोरोगेशन का पावर किसके पास है? प्रेसिडेंट साहब के पास। ठीक है, समझ में आया आप लोगों को? क्या ये बात समझ में आया आप लोग को? तो ये था बेसिक सेशन के बारे में। हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे कि फर्दर सेशन में क्या-क्या किया जाता है।